दलेर साहब, किसानों के इस दर्द में आप भी अपनी आवाज शामिल कर रहे हैं क्या? क्या लगता है आपको, आंदोलन पे डटे हुए हैं किसान, कुछ किसान हमारे साथ, आ, किसान नेता कहिए, जुड़े हुए हैं इस वक्त सिंघू बॉर्डर से भी, क्या लगता है आपको उनकी मांगों पर सरकार को आगे बढ़ के कदम उठाने की जरूरत है?
मैं जी
किसानों की मांगों पर आप क्या सोचते हैं दलेर साहब?
जी मैं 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 संक्षेप संक्षेप में बोलूँगा, बहुत छोटी सी बात के जो हमारा बेस है वो बेस ही हमारा किसानी है। ये जो पंजाबियों की मैं बात कर रहा हूँ, और स्पेशली पंजाब और सिख, और ये सबसे पहले जो खेती गुरु नानक महाराज ने, गुरु गुरु नानक महाराज जी ने जब एक लाख मील की यात्रा पूरे पूरी जगह भ्रमण करने के बाद, चार उदासियाँ करने के बाद, मक्का मदीना सब जगह जाने के बाद, फिर गुरु नानक देव जी ने करतारपुर जो लांघा है अभी जो खुला है जो पाकिस्तान में है, वहाँ पे गुरु नानक साहब ने 16-17 साल फिर लास्ट में सिर्फ खेती ही की है उन्होंने, खेती की है। और यही कहा है कि नाम जपो, किरत करो, काम करो और सब में बांट के खाओ। ये ये तो ब्लड में ही है पंजाब के। उसके बाद फिर जो सबसे बड़ा इंसाफ दिलाया वो बाबा बंदा सिंह बहादुर, जब चार साहबजादे शहीद हो गए गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी के, गुरु गोबिंद सिंह महाराज जब नांदेड़ गए तो उन्होंने मुलाकात हुई बंदा सिंह बहादुर से, माधो साहब बैरागी से। उन्होंने उनको फिर बख्शीश की, उनकी पीठ थपथपाई और बंदा सिंह बहादुर को बोला कि पंजाब में बहुत कुछ अत्याचार हो रहा है मुगलों के राज में, कुछ जाके बिल्कुल अच्छा चेंज करो। तो बाबा बंदा बहादुर आए, तब उन्होंने हर किसान को जो खेती कर रहा था, उन्होंने रूल बनाया कि खेत उसी का जो किसानी जो खेत कर रहा है, खेती कर रहा है, तो सबको मलकियत दी। ऐसा एक राज कायम किया कि किसान को सबसे ज़्यादा उन्होंने सुरखरू किया। और मैं अब कह रहा हूँ कि अब जो मैं माहौल देख रहा हूँ और बहुत दुख होता है क्योंकि बहुत सारे बुज़ुर्ग हैं, किसान हैं, बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं और मुझे पूरा यकीन है गवर्नमेंट के ऊपर कि बहुत अच्छा बातचीत से बहुत अच्छा हल निकलेगा। अड़ने से और आ, कहीं भी गुरूर अगर कोई दिखाएंगे किसी भी तरफ से हो, वो चाहे किसानों की तरफ से हो चाहे सरकार की तरफ से हो, वो ठीक नहीं है। इसका हल ज़रूर बहुत अच्छा निकलेगा। और मैं गुरु नानक महाराज से, भगवान से अरदास करता हूँ कि जल्दी जल्दी ये मसला जो है वो ख़त्म हो, क्योंकि इससे आपको मैं बताना चाहता हूँ कि आज ही कुछ हमारे दोस्त के जो बच्चे हैं नोएडा में हैं, वो बहुत बीमार थे, तो उनको होम्योपैथिक दवाई हमारे डॉक्टर ने भेजी, लेकिन वो वहाँ से जा नहीं सका उनको दवाई देने के लिए। तो बहुत सारी और परेशानियाँ ऐसी हो रही हैं। तो भगवान से मेरी अरदास है गुरु नानक साहब महाराज के किसानों को और गवर्नमेंट को आपस में मिलकर बात करनी चाहिए। और एक गाना जो मैं इन सबके लिए कहना चाह रहा हूँ वो सबके लिए कि वो है कि जरा गिर के देख, भिड़ के देख, फिर ख्वाबों में तो मिट के देख। जरा गिर के देख, भिड़ के देख, फिर ख्वाबों पे तो मिट के देख। मैदान भी होगा तेरा, तू हक से मांग, और लगा मिट्टी माथे, और लगा मिट्टी माथे, और ले छलांग, रे ले छलांग, और ले छलांग। तो ये कहने का मतलब जब भी कोई बात है, सरकार माँ बाप होती है और बच्चे को जब भी तकलीफ होती है वो माँ से ही जाके बात करता है।
जी।
वो चाहे दस बार आपस में जो उठा पटक हो, लेकिन बात तभी ख़त्म होती है क्योंकि माँ माँ ही माँ बाप बहुत हैं। तो ये मेरी बहुत बहुत ही गुजारिश है सरकार से कि बहुत अच्छा सा हल बहुत जल्द निकले, ताकि पूरे देश के किसानों को उनका हक मिले और खुशहाली हो, मस्ती हो, लोग अपने घर में जाएं। ये बॉर्डर सील होने, इससे आपको पता है कितनी तकलीफ़ें होती हैं। जो बैठे हुए उनको भी, जो आ जा नहीं पा रहे उनको भी कहीं दवाइयाँ जानी है, कहीं खाना जाना है। तो मेरे से यही गुजारिश है कि रब बहुत जल्दी ये ठीक करे काम को।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।